हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC channel में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, आज के दिन की अगर मैं बात करूं सबसे बड़ी कोई BREAKING NEWS है तो मुझे ऐसा लगता है इससे कोई बड़ी BREAKING NEWS हो ही नहीं सकती। इसका फ़ायदा हम लोग ज़रूर कह सकते हैं, सिर्फ STOCK MARKET नहीं, बाहरी जो दुनिया में जो भी चीज़ें चल रही है, मतलब कोविड से रिलेटेड, उसके लिए भी, मतलब जितने नेगेटिव खबरें हैं हम कह सकते हैं इसके लिए भी गजब की पॉजिटिव खबर हम लोग को देखने को मिल रही है। सो पूरी खबर समझेंगे, कौन से स्टॉक को इसका फ़ायदा हो सकता है, सारे रिस्क रिवॉर्ड रेशो को भी जानेंगे। तो एक काम कर लेते हैं, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा आज के दिन बहुत सारे वीडियोस ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं, सारे वीडियो के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। बहुत सारे कंपनी के नंबर आ चुके हैं, उसके भी वीडियोस यहाँ पे आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। STOCK MARKETCLASSES के ऊपर जो वीडियो आया है उसको भी जरूर देख लेना। अमीर लोग STOCK MARKET में कैसे पैसे कमाते हैं उसके पीछे का सीक्रेट क्या है, जरूर इस वीडियो को देख लेना। लिंक ऊपर आई बटन पर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग डायरेक्टली आ चुके हैं यहाँ पे आर्टिकल के ऊपर। एंड आप सभी लोगों को पता है कोविड ये पूरे दुनिया का तो इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, बट इंडिया का तो बहुत ही ज़्यादा, क्योंकि सेकेंड वेव कुछ ज़्यादा ही हम लोग को तेज़ होते हुए देखने को मिल चुके हैं। एंड वैक्सीनेशन ये फिलहाल तो हम लोगों को एक ज़बरदस्त ऑप्शन यहाँ पे नज़र आ रहा है। सो दोस्तों, आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है कि वैक्सीनेशन की बात होती है तो इंडिया में तो फिलहाल तीन वैक्सीन हम लोग को अप्रूव होते हुए देखने को मिल चुके हैं फॉर इमरजेंसी यूज़। हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिला था एस्ट्राजेन, आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है, कोविशील्ड, उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें कोवैक्सीन, भारत बायोटेक, राइट, ये वैक्सीन हम लोग को अप्रूव होते हुए देखने को मिले थे। एंड और एक वैक्सीन डॉक्टर रेड्डीज के साथ उनका करार हुआ है, स्पुतनिक वी, जो कि अभी हम लोग को बाजार में आते हुए देखने को मिलने वाली है। सो दोस्तों, ऑलरेडी तीन वैक्सीन इंडिया के लिए इमरजेंसी यूज़ के लिए अप्रूवल यहाँ पे मिल चुका है। एंड नंबर फोर दोस्तों यहाँ पे बाजार में शायद से आ सकता है। सो डेफिनेटली दोस्तों हम कह सकते हैं कि उन शेयर होल्डर को लॉटरी भी लग सकती है अगर इसको यहाँ पे इमरजेंसी यूज़ के लिए अप्रूवल मिल गया तो। सो दोस्तों, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो the company Zydus Cadila is likely to submit the application for emergency use authorisation of its COVID nineteen vaccine candidate. हम कह सकते हैं यहाँ पे ZyCoV-D in India this month. Yes दोस्तों, हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कंपनी ने ट्रायल्स बहुत ही ज़बरदस्त किए, लगभग अट्ठाईस हज़ार ट्रायल्स यहाँ पे हो चुके हैं। मतलब वो मेडिकल टर्म्स में वो चीज़ें चलती रहती है एंड वो, वो कॉन्फिडेंट है कि उनके वैक्सीन को यहाँ पे अप्रूवल मिल जाएगा एंड वो भी मई मंथ में ही मिल जाएगा। मतलब ये जो मंथ चल रहा है इसी मंथ में हम लोग को शायद से इंडिया को चौथी वैक्सीन से रिलेटेड इमरजेंसी यूज़ के लिए शायद से अप्रूवल मिलते हुए देखने को भी मिल सकता है। सो आप लोग, जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि जायकोविड अगर अप्रूव्ड हो जाती है तो इंडिया को ये फोर्थ वैक्सीन यहाँ पे मिल जाएगी एंड वो भी इमरजेंसी यूज़ के लिए। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, अगर अप्रूवल मिल जाता है तो वैक्सीन प्रोडक्शन की जो कैपेसिटी है three to four crore doses per month यहाँ पे कंपनी बनाने का यहाँ पे प्लान कर रही है। एंड इसके चलते इंडिया को वैक्सीनेशन का जो प्लान है, मतलब जो टारगेट किया जा रहा है, एक सौ तीस करोड़ आबादी वाला देश है, राइट, जितना जल्दी हो सके ज़्यादा से ज़्यादा वैक्सीन लगाया जाए। सो हम कह सकते हैं कि बहुत ही बड़ा प्लान यहाँ पे फिलहाल चल रहा है। हालांकि ये सारी चीज़ें हम लोग को अप्रूवल से रिलेटेड देखने को मिलने वाली, मतलब अप्रूवल मिलेगा तो ये सारी चीज़ें हो सकती है। अगर वैक्सीनेशन से रिलेटेड कुछ अगर आपको डेटा चाहिए तो आप देख सकते हैं, ये फिलहाल दो से आठ डिग्री सेल्सियस में ये स्टोर किया जाता है। बट उन्होंने ये भी कहा है कि 25 डिग्री सेल्सियस में के टेम्परेचर में भी, कंडीशन में भी हम कह सकते हैं रिमेन स्टेबल, यहाँ पे ये सारी चीज़ें यहाँ पे बताई है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें जायकोविड की, अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, ये उसी कंपनी ने बनाई है जो विराफिन बनाती है। आप सभी लोगों को पता है बीच में विराफिन का भी रिक्वायरमेंट कितना ज़्यादा बढ़ चुका है एंड इन इनफैक्ट अभी भी उसकी डिमांड ज़बरदस्त है। विराफिन आप लोगों को पता है इसका फ़ायदा क्या होता है, आ, एक ऐसे मतलब जैसे मैंने बताया था इससे पहले भी, जो अडल्ट लोग है जिसमें मीडियम लेवल का कोविड हम लोग को देखने को मिल रहा है, जिसको अगर उनको विराफिन दिया जाता है सो उनका जो डिपेंडेंसी है ऑक्सीजन का, राइट, वो यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा कम हो जाता है। मतलब आप लोगों को पता है कि ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट कैसी चल रही है। सो डेफिनेटली दोस्तों हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि अगर ये न्यूज़ सच हो जाती है, सच हो जाती है मतलब ऑब्वियसली वो यहाँ पे अप्रूवल का अभी इंतजार यहाँ पे कर रहे हैं, तो डेफिनेटली हम कह सकते हैं कैडिला हेल्थ केयर इस शेयर में भी ज़बरदस्त यहाँ पे आग लगती हुई हम लोग को देखने को भी मिल सकती है। अब ये सारी if condition वाली बातें मिल जाता है तो तेज़ी आएगी, वरना हम लोग को गिरावट होते हुए देखने को भी मिल सकती है। बट कैडिला हेल्थ केयर की अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, छः सौ रुपये पे चलने वाला स्टॉक आप लोगों को पता है कि ऑलरेडी विराफिन जैसे मैंने अभी आप लोगों को दिखाया है, उनको यहाँ पे इमरजेंसी यूज़ के लिए अप्रूवल मिल चुका है। एंड अगर जायकोविड को भी अप्रूवल मिल जाता है तो डबल बेनिफिट इस कंपनी को यहाँ पे हो सकता है, जो कि फार्मा सेक्टर से ही जुड़ी हुई कंपनी है। सो हम लोग कह सकते हैं दोस्तों फार्मा कंपनीज फॉर्म में यहाँ पे चल रही है। आप देख सकते हैं पाँच दिन का चार्ट पैटर्न, एक महीने का चार्ट पैटर्न, छः महीने का चार्ट पैटर्न, फर्स्ट जनवरी एक साल का चार्ट पैटर्न, पाँच साल का chart pattern and maximum chart pattern भी। सो यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि कोविड के चलते इस कंपनी का बहुत ही ज़बरदस्त वी शेप आप इजीली यहाँ पे विजिबल होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड बहुत ही एक बड़ी उम्मीद यहाँ पे इस कंपनी के जो अभी वैक्सीन जो रहेगा उसके न्यूज़ के ऊपर भी यहाँ पे रहने वाली है। अगर ये चौथे नंबर की वैक्सीन इंडिया को अगर यहाँ पे मिल जाती है तो आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं इस कंपनी के लिए नहीं बल्कि पूरे बाजार के लिए भी एक पॉजिटिव न्यूज़ है। जितने जल्दी वैक्सीनेशन कंप्लीट हो जाए उतना ही जल्दी हम लोग कह सकते हैं यहाँ पे, क्योंकि बहुत सारे कंट्रीज अभी हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं कि वैक्सीनेशन उनका कंप्लीट हो रहा है एंड वहाँ पे कोविड के केसेस बहुत ही रेयरली हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो डेफिनेटली हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि अगर कैडिला हेल्थ केयर को जाइडस आप लोग यहाँ पे देख सकते हो लिखा हुआ है, अगर इनको यहाँ पे अप्रूवल मिल जाता है इमरजेंसी यूज़ के लिए वैक्सीनेशन से रिलेटेड, सो गजब का ये न्यूज़ हम लोग को देखने को मिल सकता है एंड इसके चलते स्टॉक में गजब की तेज़ी भी आते हुए देखने को मिल सकती है। अगर हम लोग बात करें स्टॉक्स की कुछ स्पेसिफिकेशंस की, सो सेवेंथ मई की बात करें अठारह साढ़े अठारह परसेंट की डिलीवरीज देखने को मिल रही है। अगर हम लोग बात करें सेवेंथ मई के दिन ही कंपनी 52 के साथ साथ अपने ऑल टाइम हाई पे चल रही है, राइट। सो दोस्तों जैसे बोलते हैं ना हम लोग कि स्टॉक मार्केट में डेटा तो इंपॉर्टेंट है, पीई रेशो हम लोग देखते हैं, राइट, ये रेशो देखते हैं, एक्स वाई जेड रेशो कोई भी देखते हैं, बट सबसे मेन चीज़ कहीं अगर होती है तो वो होती है ऑब्जर्वेशन स्किल, कि फिलहाल यहाँ पे चल क्या रहा है बाजार में। जो मैं बोलता हूँ ना कि बड़े लोग इन्वेस्टर क्यों बड़े बनते हैं, फ्यूचर ओरिएंटेड आप लोगों ने रहना चाहिए, राइट, फ्यूचर ओरिएंटेड कि बाजार में अभी की डिमांड क्या है, रिक्वायरमेंट क्या है, एंड आगे आने वाले 10 साल के बाद भी बाजार की रिक्वायरमेंट क्या रहेगी, अगर आप वो ट्रैक कर पाओ तो आप लोग बाजार में कमाल कर दोगे, राइट। यही चीज़ अभी हम लोग को यहाँ पे होती हुई देखने को यहाँ पे मिल रही है। जो स्टॉक 300 पे तक आया था वही स्टॉक अभी 600 के ऊपर यहाँ पे जा चुका है। और भी कुछ डेटा हम लोग ज़रूर देखेंगे, बट उससे पहले हम लोग बैलेंस शीट की ओर आ जाते हैं। कंपनी के रिजर्व सात, साढ़े सात हज़ार से साढ़े आठ हज़ार से साढ़े ग्यारह हज़ार के आसपास या फिर ग्यारह हज़ार के आसपास हम लोग बोल सकते हैं, वो तो बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे। देन कंपनी के ऊपर जो कर्जा है पहले 2000 करोड़ का था, अभी 1500 करोड़, पिछले टाइम से तो कम यहाँ पे देखने को मिल रहा है, फिर भी 1500 करोड़ का तगड़ा कर्जा देखने को मिल रहा है। शॉर्ट टर्म बोरिंग भी फ्लक्चुएटिंग मैनर में रहती है, 1300-1400 करोड़ का कर्जा है। एंड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें कंपनी के पास कैश की स्थिति क्या है, सो हंड्रेड करोड़ के बाद यहाँ पे 385 400 करोड़ का कैश भी नज़र यहाँ पे आ रहा है। सो डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं कंपनी का परफॉर्मेंस बहुत ही शानदार यहाँ पे देखने को मिल रहा है। एंड अगर हम लोग कंपनी के नंबर्स की बात करें, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं दिसंबर क्वार्टर के नंबर, मतलब कंपनी के अभी तक क्वार्टर फोर के नंबर्स यहाँ पे देखने को नहीं मिले हैं। सो फ्लैट नंबर्स नजर आ रहे हैं रेवेन्यू के हिसाब से बात करें, बट इसमें से कंपनी ने प्रॉफिट कितना निकाला है तो आप देख सकते हैं अच्छा खासा प्रॉफिट कंपनी ने निकाला है। सो क्या इस वक्त भी कंपनी क्या अच्छा प्रॉफिट निकालेगी? 4 से 13 करोड़ का जो प्रॉफिट था क्या उसको कंपनी बीट कर पाएगी कि नहीं, इसके ऊपर अभी बाजार का फोकस रहने वाला है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो 75% के शेयर अप्रॉक्सीमेटली प्रमोटर के पास है, कोई भी शेयर यहाँ पे गिरवी नहीं है। उसी के साथ साथ फॉरेन इन्वेस्टर कितना होल्ड करते हैं तो आप खुद देख सकते हैं लगभग सवा पाँच परसेंट। डी I S की बात करें तो लगभग साढ़े ग्यारह परसेंट एंड बचा हुआ पब्लिक के पास है जो कि है लगभग साढ़े आठ percent. So share holding pattern से लेके हर कोई डेटा अगर हम लोगों ने यहाँ पे चेक कर लिया है, सो हम लोग यहाँ पे जरूर कह सकते हैं कैडिला हेल्थ केयर का अच्छा परफॉर्मेंस ही यहाँ पे देखने को मिल रहा है। सो ब्लाइंडली निवेश नहीं करने में इससे पहले भी आपको कह चुका हूँ कि जो भी फार्मा सेक्टर की कंपनीज है उनके ऊपर आप लोग फोकस रख सकते हो। किसी भी फार्मा कंपनीज में हम लोग को पॉजिटिव खबर यहाँ पे आते हुए देखने को मिल सकते हैं। एंड मैक्सिमम जितने भी फार्मा कंपनीज है वो तेज़ी में, आप चाहो तो निफ्टी फार्मा इंडेक्स देख सकते हो, आपको अंदाज़ा वहाँ पे आ जाएगा। ये देखिए अभी हम लोग आ चुके हैं निफ्टी फार्मा के ऊपर। आप सिर्फ यहाँ पे ध्यान दीजिए कितने सारे 1 2 3 4 5 5 कंपनीज हम लोग को 52 वीक हाई के साथ साथ ऑल टाइम हाई पे देखने को मिल रहे हैं। सो डेफिनेटली फार्मा कंपनी छाई हुई है। So Cadila health care in the case आपके पास है, सो ज़रूर आप इसके ऊपर फोकस रख सकते हो। अभी बेचना बेवकूफ़ी हो सकती है क्योंकि अगर इनको यहाँ पे अप्रूवल मिल गया तो शायद से गजब की तेज़ी भी यहाँ पे हम लोग को आते हुए देखने को भी मिल सकती है। सो कैडिला हेल्थ केयर अभी आपके रडार के ऊपर ज़रूर यहाँ पे रहना चाहिए, इसको भी अगर आप चाहो तो ज़रूर स्टडी कर सकते हो। सो आए आशा करता हूँ दोस्तों न्यूज़ अगर आपको अच्छी लगी होगी, वीडियो अच्छा लगा होगा तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना एंड STOCK MARKETCLASSES के ऊपर जो वीडियो है उसको भी कवर कर लेना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।